नमस्कार, जय श्री राम। आज हमारे साथ हैं Bhau Toreskar सर, हम सबके सम्मानित पत्रकार, सबसे बड़े पत्र, पत्रकार कहे जा सकते हैं हम लोग के बीच में। मैं जिनको सबसे अधिक सम्मान के दृष्टि से देखता हूं, जिनसे हमेशा सीखने का प्रयास करता हूं। आज आपके लिए थोड़ा सा अलग एनालिसिस करते हैं और समझने का प्रयास करते हैं कि जो सुनामी वाला रिजल्ट है, कुछ लोग चौंकाने वाला कह रहे हैं, लेकिन मैं दो तीन चीजों को कह दूं, उसके बाद भाऊ से हम बात करेंगे। मेरे हिसाब से एक पल्स, एक सेंटिमेंट हम सबको दिख रहा था जो क्लियर था। भाऊ ने भी छत्तीसगढ़ का एनालिसिस किया था और जिनके बातों को सुन के किया था वो एक कॉमन आदमी है, कॉमन पीपल। तो पत्रकार वो क्यों कभी-कभी नहीं देख पाते जो एक आम भारतीय आम जनमानस देख लेता है। दूसरा कि क्या इस देश में अब एक अलग राजनीति शुरू हो रही है? मुसलमानों की कांग्रेस की तरफ वापसी के बाद क्या ममता बनर्जी को डरना जरूरी है, अखिलेश यादव को डरना जरूरी है? और उद्धव ठाकरे ने कहा कि हम लड़ेंगे, जीतेंगे, क्या विपक्ष गहरे सदमे में है? तो सबसे पहले भाऊ सर, चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार नमस्कार।
भाऊ, ये क्या हो रहा है? महाराष्ट्र से लेकर के कन्याकुमारी से लेकर के कश्मीर तक, ठीक है कुछ पत्रकार सदमे में है, ये नेता क्यों सदमे में है?
सदमे में है ऐसा नहीं है, उनको अंदाजा था ये होने वाला है। जैसे मैंने आपने जो बोला अभी कि मुझे छत्तीसगढ़ के बारे में एक सामान्य इंसान ने बोला था, वो बड़े यानी बिजनेसमैन वगैरह है वो बात छोड़ो, लेकिन वो पत्रकार नहीं है, बुद्धिजीवी नहीं है या कोई बड़े पॉलिटिकल एनालिज्म एनालिसिस करना करने वाले नहीं है, फिर भी वो देख सकते हैं और हम नहीं देख सकते। इसका एक कारण पहले समझ लो तो बाकी की बात अपने आप समझ में आएगी कि वो उनके प्रेजुडाइज नहीं रहते। जब प्रेजुडाइज होते तो क्या होता है कि आ, समझो एक डॉक्टर है तो डॉक्टर से परिचित कोई इंसान उन्हें मिल जाता है और बोलता है नमस्कार डॉक्टर साहब कैसे है वगैरह वगैरह, तो वो डॉक्टर उसे पहचानता नहीं, तो अच्छा तुम्हारी वो बीमारी कैसी है डायरेक्टली पूछ लेगा। वो ये नहीं सोचेगा कि ये भाई किसी शादी में मिला होगा, कहीं पिकनिक पर मिला होगा। वो यही समझता है कि ये अगर डॉक्टर साहब बोल रहा है तो ये मेरे डिस्पेंसरी में आएगा, अस्पताल में आएगा। ये जो प्रेजुडाइज होता है।
हमारा पूर्वग्रह होता है, तो उस कारण से हम नहीं देख पाते, क्योंकि हमारी हर चीज की डेफिनेशन तैयार हो चुकी है, उनकी नहीं होती। वो चाइल्ड लाइक इनोसेंस में, निरागसता में वो देख पाते हैं जो है, हम वो देखता है लेकिन देखना नहीं चाहते। इसलिए उन्होंने जो मुझे प्रेशराइज किया था, वो असल में एक बात है कि वो है दिल्ली के, वो जयपुर डायलॉग में मुझे ही मिलने आए थे।
जी।
अभी अभी थोड़ी देर पहले उन पर मैंने वीडियो बनाया तो उनको फोन आया था कि मैं तो आपसे ही मिलने आया था, मैं आपको बड़ा फैन हूँ वगैरह वगैरह। तो बात ये नहीं है हम क्यों नहीं देख पाते। अभी देखिए उद्धव ठाकरे जो इतना सब इंडिया अलायंस बिखरा पड़ा है तीन महीने से, और फिर भी बोल रहे हैं कि हम जोर शोर से लड़ेंगे, ये लड़ेंगे। अब लोगों को दिख रहा है कि अरे तुम्हारी इंडिया अलायंस पूरी बिखरी पड़ी है। एक सितंबर को इन्होंने तय किया था कि हर राज्य में पार्लियामेंट के जो सीटें हैं उसका अपने आप में डिस्ट्रीब्यूशन हो जाएगा हमारे सब पार्टियों में।
जी।
और नेक्स्ट एक महीने बाद हम भोपाल में बैठेंगे, यानी अक्टूबर में भोपाल में बैठने वाले थे। तो वहां के कांग्रेस के लीडर जो अभी अभी हार चुके हैं, जो चीफ मिनिस्टर कैंडिडेट थे कमलनाथ, उन्होंने डिक्लेयर कर दिया नहीं नहीं नहीं, नहीं यहाँ कुछ होगा नहीं। तो इतना बिखरा पड़ा है। फिर बाद में इनकी अलायंस के अखिलेश यादव गाली दे रहे कि हमको छह सीटें तक नहीं दिए। तो ये जो मामला है वो हमें दिखाई दे रहा है, फिर उद्धव ठाकरे को नहीं दिखाई दे रहा है, बिल्कुल दिखाई दे रहा है, लेकिन वो मानना नहीं चाहते। और दूसरी बात एक होती है, देखो कोई भी बीमारी बहुत गजब की हो जाती है तब जब आप बीमार हो ये मानते ही नहीं तो बीमारी बढ़ती जाती है, उसके दुष्परिणाम बढ़ते जाते हैं, लेकिन आप उसका स्वीकार नहीं करते और उसका उपाय नहीं होता, उसका डायग्नोसिस नहीं होता, तो बीमारी बढ़ती जाएगी।
जी।
ये बीमारी इनकी बढ़ती गई है। और दूसरी बात कि पॉलिटिकल एनालिस्ट हो, जर्नलिस्ट हो या संपादक वगैरह हो, बुद्धिजीवी हो, इनकी भी ये मानसिक बीमारी हो गई है कि बीजेपी हारेगी कि बस इतना बताओ, बाकी उसको एनालिसिस में इंटरेस्ट ही नहीं है।
हम्म, हम्म।
तो ये उसका कारण है कि जो दिखाई है, यानी सामने है वो दिखाई नहीं देता। और और एक दूसरी बात आपको और बोलता हूँ, ये हमारी साइकोलॉजी कैसे आपके घर में हो, ये सुनने वाले जो है वो भी एक्सपेरिमेंट करके देखे। आप आपकी कोई बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है, आपने कहीं रखी है और जानबूझकर संभाल के रखी है, एक जगह पर रखी है, लेकिन जब वो ढूंढना चाहते हो वो सामने होती है और दिखाई नहीं देती।
हम्म।
आखिर हम थक जाते, बोलते छोड़ दो बाद में देखेंगे, और आधे घंटे के बाद वो वही मिलती है जहां हम ढूंढते रहे।
तो क्यों नहीं दिखाई देती?
हम्म।
क्योंकि हम ढूंढते हैं, और जब ढूंढते हैं तो आंखों से नहीं देखते, दिमाग से देखते।
हम्म।
और दिमाग को तो कुछ दिखाई नहीं देता, आंखों से जो सिग्नल जाते हैं वो दिमाग समझ लेता है। अगर आप दिमाग से देखना चाहो तो दिमाग आंखें है ही नहीं।
ठीक बात।
ये मैं मजाक की बात नहीं कर रहा हूं, मेरी आंखों के लिए गया था तो वो डॉक्टर से मैं बात कर रहा था, तो ऐसी बात की, मैंने बोला देखो आंखों को नहीं दिखता,
हम्म। नहीं, नहीं, सही। हम्म।
आंखों को सब कुछ दिखता है लेकिन आंखें देखती नहीं। तो वो चौंक गए, बोले एक मिनट ठहरो फिर से समझाओ। मैंने बोला देखो आंख जो सामने दिखाई दे रहा है उसके सिग्नल दिमाग को भेजता है और दिमाग उसको रिकॉग्नाइज करता है या तो इग्नोर करता है। आप कहीं भी रास्ते से निकल जाओ, पंद्रह मिनट के बाद आप सर पर कैमरा लगाओ और निकल जाओ, वापस आ जाओ और जो जो देखा है उसकी लिस्ट बनाते जाओ।
ठीक बात।
मैंने इतनी गाड़ियां देखी, एक कलर की थी, वो कर, सब लिखते जाओ और पूरा पूरा का पूरा दो घंटे आराम से बैठ के लिख लो। बाद में कैमरे ने जो शूट किया देखो आपको दिखाई देगा आधे से ज्यादा जो चीजें हमने देखी है, जो हमको दिखाई वो कैमरा ने देखी है।
हम्म।
तो कैमरा वो पकड़ता है लेकिन हमारा दिमाग नहीं पकड़ता, क्योंकि हम इग्नोर करते।
हम्म।
तो आपने जो सवाल किया कि ये आसान बातें छोटे लोग क्यों, क्योंकि वो इतने व्यग्र नहीं होते जितने हम होते, इसका कारण वो है।
इग्नोर करते हैं। हम्म। अच्छा भाऊ, अब तो चुनाव हो गए, रिजल्ट हो गया, समझ में आ रहा है, लेकिन एक मूल चीज जो बीजेपी की तरफ गई कि जनता भ्रम में नहीं थी, जनता को पता था कि वोट किसको करना है। ऐसे में 2024 की जो स्थिति बन रही है कि फिर से 6 तारीख को ये मिलने वाले हैं, सीट शेयरिंग करेंगे, न जाने अब क्या-क्या ड्रामा चलेगा 1-2 महीने। और दूसरी तरफ वो पत्रकार जो आंखों से आपने कहा कि आ, उनका दिमाग, दिमाग रिकॉग्नाइज नहीं कर पाया, आंखों से तो देख रहे थे कि हाँ बीजेपी जीत रही है, लेकिन मन मान नहीं रहा था कि हाँ बीजेपी जीतेगी, तो उन्होंने एनालिसिस में भी कह दिया बीजेपी हारेगी। अब वो वापस कह रहे हैं कि देखो दक्षिण भारत में बीजेपी साफ हो गई, उत्तर भारत के लोग जो है वो हिंदूवादी हैं, इनको प-, पढ़ाई लिखाई से मतलब नहीं है, ये, अ, ये गोबर भक्त हैं, फलाना ढिमकाना है, ये कम्युनल है। तो ये जो बांटने की राजनीति है, इसको देश कैसे देखेगा?
नहीं, मैं उसको बांटने की राजनीति नहीं बोलता। क्या है कि जो एक जॉनी लीवर नाम का कॉमेडियन है, उसने एक बढ़िया ऐसा कॉमेडी की थी कि एक प्रोफेसर रास्ते से जा रहा है अब वो बुद्धिजीवी है, प्रोफेसर है, तो किसी केले के छिलके पर घसर जाता है और गिर जाता है, लेकिन झट से उठकर खड़ा हो जाता है और आसपास किसने देखा है कि नहीं पहले देखता है, लगा क्या है वो नहीं देखता, और आराम से जैसा कुछ हुआ, हुआ नहीं इसी ढंग से आराम से 50-60 कदम निकल जाता है और बाद में ओए करके रोना शुरू कर देता है।
जी। हुँ।
यानी उसको शर्म इतनी है कि मैं गिर गया, इसकी उसको शर्म है, लगा उसका दुख नहीं है, तो इसको बुद्धिजीवी बोलते हैं। ये पहले समझ लो आप। तो अब जाके ये अजीत अंजुम है, सत्या का वो आशुतोष है या और कोई रवीश कुमार है, इनके पिछले 1-2 महीने के सब वीडियो आपको मिलेंगे पूरा।
जी।
अगर उनका होम पेज पर जाओगे तो सब थंबनेल देखो, मोदी कैसे हार रहे हैं, बीजेपी कैसे हार रही है।
जी।
और अब ये यही लोग बोल रहे हैं कि देखो कैसे हो गया। अब मैं, मैं आपको एक 2014 आपको मालूम है मैंने किताब लिखी थी, तो हमारे पूना के एक दोस्त है, बड़े बुद्धिजीवी है, 40-50 किताबें लिखी है, तो वो तो मोदी के खिलाफ थे, जोर शोर से लिखते थे फेसबुक पर, सोशल मीडिया में।
जी।
और चुनाव के बाद आए गए, बोले ये तो, ये तो बात तेरी सही हो गई, लेकिन लोगों की अपेक्षा है मोदी ने इतनी बढ़ाकर रखी है, वो पूरी कर पाना मुश्किल है।
हुँ। हुँ।
तो 5 साल में मोदी की बुरी बुरी हालत होने वाली है। मैंने उनको एक सीधा साधा सवाल पूछा, क्या आपने मोदी को वोट दिया है?
हुँ।
बोला बिल्कुल नहीं, मैं क्यों दूंगा। तो अपेक्षाएं आपकी है, जिन्होंने वोट दिया उसकी तो अपेक्षा है ही नहीं। आप, आप आपकी जो अपेक्षा है वो मोदी पर थोप रहे हैं और बोलते हैं लोगों की अपेक्षा है। तो समझे आप, इनकी हालत ऐसी बुरी क्यों हो जाती है कि ये अपने दिमाग में जो चल रहा है वही आम आदमी के दिमाग में चल रहा है, ऐसा समझ लेते।
हाँ।
मैं घर की बात बोल रहा हूँ, मेरी बेटी छोटी थी, तीसरी वगैरह कक्षा में थी, तो मेरी बीवी जो है बड़ी स्कॉलर है वगैरह, बीएससी की वगैरह ट्यूशन करती है मैथमेटिक्स, लेकिन बच्ची को सिखा नहीं पा रही थी।
जी। हुँ।
हमारे घर में झगड़ा होता था, आखिर उसको बोला भाई मैं उसका गणित संभाल लूंगा, मैथमेटिक्स तुम मत संभालो, क्योंकि वो बीएससी को जब ट्यूशन पढ़ाती है तो उसके दिमाग में होता है ये, ये इतना आसान है, तो बच्ची के लिए आसान नहीं है ना।
हुँ।
कोई प्रोफेसर केजी के क्लास में पढ़ा नहीं सकता,
हाँ। हुँ।
क्योंकि वो समझ ही नहीं सकता ये टीचर जंप मारकर नाचकर गाना गाकर क्या पढ़ा रहा है, ये क्या सिखाने का तरीका है, ऐसा प्रोफेसर सोचेगा। लेकिन बच्चों को जो बॉडी लैंग्वेज समझती है उससे उसको लैंग्वेज पढ़ानी पड़, ऐसा वो बहुत कॉम्प्लिकेटेड है, ज्यादा मैं नहीं जाऊंगा। तो इनकी हालत ये ऐसी क्यों हो गई और ये चुनाव नहीं समझ पा रहे।
हुँ, हुँ। हुँ।
देखो कल हम जिस क्या बोलते हैं उसको जयपुर डायलॉग पर थे, उसके पहले मैं ओमकार जी के साथ था, तो उसमें एक सब्जेक्ट आ गया था जो दिमाग में रह गया, रात को मैं इस पर सोच रहा था। तो देखो इस चुनाव में बीजेपी ने कोई चेहरा सामने नहीं लाया किसी भी राज्य के मुख्यमंत्री का।
हुँ। हुँ।
और हर जगह क्या बोला जाता था, मोदी क्या बोलते थे ये सोचो।
बिल्कुल।
उस उस मोदी के उस वक्तव्य ने मुझे मानो 40 साल पीछे, 45 साल पीछे ले गए।
हुँ।
मोदी जी क्या बोलते थे, ये मोदी की गारंटी है, ये मोदी की गारंटी है, ये बीजेपी की गारंटी नहीं बोल रहे थे।
हाँ। मोदी की गारंटी है।
ये हमारे बीजेपी का चीफ मिनिस्टर होगा उसकी गारंटी है, ऐसा नहीं बोले। मोदी जी क्या बोल रहे थे, ये मोदी की गारंटी है। कितने जो मेरे उम्र के जो है, जिन्होंने 40-50 साल पॉलिटिक्स देखे, उनके दिमाग में नहीं आया ये ऐसा ही कोई बोलता था और जीतता था, उसका नाम इंदिरा गांधी है, ये भूल गए।
हुँ। हुँ। ये इंदिरा की गारंटी है।
तो इंदिरा की गारंटी मैं आपको बोलूं, 77 में कांग्रेस और इंदिरा बुरी तरह से हार गए थे। तीन साढ़े तीन साल में वापस लौटे 80 में।
हुँ। हुँ।
तो आपको आपको तो याद नहीं होगा, आपके जन्म शायद बाद का है।
बिल्कुल।
तो उस वक्त इंदिरा जी की स्लोगन क्या थी चुनाव में, आपने शायद सुना होगा या ना सुना होगा, मैं बता देता हूं।
जी।
न जात पर न बात पर, न जात पर न पात पर, इंदिरा जी की बात पर मुहर लगेगी हाथ पर।
हुँ। हुँ, इंदिरा हाँ। बिल्कुल।
और इनका जो पोता है वो बोलता है जातीय जनगणना होगी।
<laughs>
लेकिन उसका जो एक दूसरा लाइन है, इंदिरा जी की बात कर, इंदिरा जी की बात पर, मोदी की बात पर, मोदी की गारंटी, समझे आप?
हुँ। जी, जी।
और इंदिरा जी ने उसके बाद 9 विधानसभाएं बर्खास्त की और सब चुनाव जीत लिए, कोई चीफ मिनिस्टर का चेहरा नहीं था। तो मोदी की गारंटी का मतलब समझते हो आप?
हुँ। जी, बिल्कुल।
अब दूसरी बात बोल, उसी चुनाव का और अंग्रेजी स्लोगन था, गवर्नमेंट that works, चलने वाली सरकार, वो तो मोदी खुद है।
हुँ। हुँ, चलने वाली सरकार।
तो बिल्कुल ये वो 1980 की इंदिरा गांधी हमारे सामने थी, और ये जो बुजुर्ग बैठे हैं हर जगह पर संपादक बने बैठे, बड़े बुद्धिजीवी है, प्रोफेसर है वगैरह वगैरह, ये समझ नहीं पाए सामने तो इंदिरा खड़ी है, भले उसका आज का नाम नरेंद्र मोदी है।
हुँ। ठीक।
तो वो क्यों जीती थी ये अगर समझ पाते हैं तो ये तीन चुनाव क्यों जीते ये समझ पाएंगे।
बिल्कुल। भाऊ मुझे आपने फोन किया था, छत्तीसगढ़ के एग्जिट पोल आ चुके हैं और हमारी लगभग आधे घंटे के आसपास की बात हुई थी। तो आपने मुझसे पूछा था कि अभिषेक छत्तीसगढ़ का तेरा क्या एक्सपीरियंस कहता है, मतलब तुमने किया है कुछ, तो मैंने बोला था भाऊ आंकड़े थोड़े चौंकाने वाले हैं, लेकिन मुझे खुद को भरोसा नहीं हो रहा था। उसका कारण था कि पिछले 4 साल से आपने कहा ना मोदी की गारंटी, तो एक प्रकार से मीडिया में भूपेश बघेल का इतना एडवर्टाइजमेंट था, इतना प्रचार था कि उनकी गारंटी हो रही है। तो यहां पर जनता ने उनकी गारंटी के ऊपर मोदी की गारंटी क्यों स्वीकार की?
हाँ, यही बात होती है, क्योंकि हमारे कान उस डंके पर थे, ढिंडोरे पर थे, आम जनता के कान वहां नहीं थे।
हम्म।
दो परसेंट लोग न्यूज़पेपर या न्यूज चैनल देखते हैं, अट्ठानवे परसेंट देखते ही नहीं ना सुनते हैं।
हम्म।
तो हमको लगा था कि ये सच है, और मैंने जो बोला कि आप सर पर कैमरा लगाओ, तो जो सामने लोग बोल रहे थे उस पर हमारा भरोसा नहीं था, हमारा चैनल पर और न्यूज़पेपर पर भरोसा।
हाँ।
हम जर्नलिस्ट हैं, हम बुद्धिजीवी हैं,
<laughs> नहीं।
हम डेटा पर भरोसा करते हैं, जिस इंसान का डेटा है उस पर भरोसा नहीं करते।
जी।
आप जिंदा हो, आप जिंदा हो तो गवर्नमेंट ऑफिस में आपको आइडेंटिटी दिखानी पड़ेगी।
हाँ।
कोई अभिषेक तिवारी को गवर्नमेंट ऑफिस में जानता नहीं है।
हम्म।
कानून या सरकार जो चलती है वो लोगों को पहचानती नहीं है, उसकी आइडेंटिटी होनी चाहिए, समझे आप?
हम्म।
वो प्रॉब्लम आम इंसान की नहीं है, इसलिए हमको वो आकलन होने में समय लगता है, आकलन होने में समय लगता है।
बिल्कुल।
और अब मैं और और मुझे आज एक बढ़िया कि अदानी ने अदानी ने अनाड़ी को हराया है। ये जो चुनाव तीन राज्यों का है, इसमें क्या हुआ है, अदानी ने अनाड़ी को हराया है।
<chuckles> हम्म।
ये अनाड़ी समझ समझ नहीं पा रहा है कि बघेल और गहलोत भी अदानी को बुला रहा है, तो उसी राज्य में जाकर मैं अदानी के खिलाफ क्यों बोलूं भैया? ये अनाड़ी है।
सही बात।
और इसके किसने हराया? अदानी ने हराया। तो कहने की बात है कि लोग लोग देखो, वोट जो होता है वो जो वोट जाता है ईवीएम में जाता है, बैलेट बॉक्स में जाता है, उसको गिना जाता है। आप मीडिया में कुछ भी बकते रहो, उससे कुछ होने वाला नहीं है। मैं मैं जब यंग जर्नलिस्ट था, दस बारह साल हुए थे, तो उस समय मुंबई में जो फिल्में लगती थी तो उसकी सब पब्लिसिटी बॉम्बे पब्लिसिटी नाम के कंपनी के पास थी। वो वसंत साठे जो थे, ये राज कपूर के बड़े दोस्त हुआ करते थे, जिन्होंने बॉबी की कथा कल्पना उनको दी थी।
अच्छा।
तो मैंने उनसे पूछा था कि आप इतनी फिल्मों की पब्लिसिटी करते हैं, उसका कुछ फायदा होता है क्या असल में?
अच्छा।
तो उन्होंने एक बढ़िया बात की थी। वो बोले देखो, पहले हफ्ते में लोग पिक्चर देखने आ, आएंगे हमारी एडवर्टाइज देखकर।
ठीक।
दूसरे हफ्ते में एडवर्टाइज का कुछ फायदा नहीं। जो देखकर निकले हैं वो लोगों से बात करेंगे, माउथ पब्लिसिटी होगी, उसके बाद लोगों का जमावड़ा हो शुरू होता है।
हुँ। हुँ।
तो आप मीडिया में कितना भी ढिंडोरा पीटो, अगर उसका अनुभव नहीं है, मैं एक सीधी सा बात बोल देता हूं कि आपने कोई एडवर्टाइज देखी, इश्तेहार देखा और आप वो चीज खरीदने गए दुकान में और दुकान के शोकेस में है ही नहीं, ना गोडाउन में है, तो क्या करोगे?
हुँ।
बोले एडवर्टाइज देखकर मैं तो उल्लू बन गया, वापस लौट गए। तो कहने का मतलब ये कि आप एडवर्टाइज खूब करो, लेकिन माल कुछ ना कुछ तो होना चाहिए, भले अच्छा हो बुरा हो, कुछ ना, माल तो होना चाहिए। यहाँ माल है ही नहीं। अगर आप असल बीमारी का निदान नहीं करोगे, डायग्नोसिस नहीं करोगे, तो बीमारी पर ना दवा दारू हो सकती है ना उपाय हो सकता है।
हुँ।
तो ये हार जो है कांग्रेस की, इसका कारण मैं बता, और असल में मैं तो मानता हूं कि इसमें ना बीजेपी जीती है ना कांग्रेस हारी है, इसमें तुम और हम जीते हैं, जो यूट्यूबर्स है, जो मोदी के साथ चल रहे हैं, जो आजकल मेन स्ट्रीम मीडिया बन गए पब्लिक के लिए।
जी।
और हार कौन गए?
जी।
जो सालों से कांग्रेस की गुलामी कर रहे हैं, सेक्युलरिज्म की गुलामी कर रहे हैं, उनको हमने हराया है। चुनाव तो पार्टियों के लिए है और बीजेपी को हराना ये कांग्रेस का एजेंडा है ही नहीं, इंडिया का भी, इंडिया अलायंस का भी एजेंडा नहीं है।
जी। सही बात है।
ये कुछ गिने चुने जर्नलिस्ट है, यूनिवर्सिटी के बुद्धिजीवी है, उनका एजेंडा है। और मैंने उस दिन बोला था कि ये कमेंट्री बॉक्स में बैठकर मोदी को हराना चाहते, जो बैट लेकर मैदान में उतरा है, ना इनके पास गेंद है ना इनके पास टीम है, पूरा मैदान खाली पड़ा है, अकेला मोदी खड़ा है, उसके साथ दौड़ने के लिए दूसरा बैट्समैन तक नहीं है और वो जीत जाता है।
<chuckles>
फिर भी ये गधे समझ नहीं रहे कि अरे ये कहाँ का क्रिकेट है। और बोलते हैं शोर शोर से देखो अब उसका होगा, अब ऐसा होगा वैसा होगा, ना गेंद डाली जा रही है, ना सिक्सर फोर मारे जा रहे हैं, ना कोई फील्डिंग के लिए दौड़ रहा है, और ये खुश है अपने आप में।
<chuckles>
इसलिए मैंने एक वीडियो बनाया था आज, भैया मतगणना के दिन तक तो मोदी को रोज हारना पड़ेगा, मतगणना के दिन देखते।
हुँ। हाँ।
और ये मैंने जयपुर डायलॉग में भी बोला था। तो ये ये मजाक इन लोगों ने बना के रखा है।
जी, जब मैं होस्ट कर रहा था।
और जितना आप उन पर निर्भर रहोगे, कांग्रेस हो या सब अपोजिशन पार्टी है, वो मीडिया जो बोगस मीडिया है उन पर निर्भर हो गए, उन पर अवलंबित हो गए, डिपेंडेंट हो गए, तो वो तो मैदान में आएंगे नहीं आपको बचाने के लिए, मैदान में आपको लड़ना है। देखो, मैं इतना पुराना जर्नलिस्ट हूँ तो बहुत लोगों के मेरे वीडियो पसंद आते हैं, आर्टिकल, तो कुछ पॉलिटिशियन ढूंढ कर निकालते हैं फोन या आते हैं मिलने को, तो सलाह पूछते हैं। तो मैं उनको हमेशा बोलता हूँ मैं किसी को सलाह नहीं देता, क्योंकि भला होना है या बुरा होना है वो आपका होगा, मेरा तो नहीं होगा। तो मैं जो लिखता हूँ उसका आशय समझ लो और जो करना है वो करो, क्योंकि नुकसान होगा तो आपका होगा, फायदा होगा तो आपका होगा, मैं मुझे तो कुछ लेना देना है नहीं, मेरा असेसमेंट मैं बताता हूँ, तो सलाह नहीं दूंगा।
हुँ। हुँ। हुँ।
तो ये ये जो अपोजिशन वाले हैं ये इतने गधे हैं।
हुँ।
मैंने अभी अभी एक वीडियो बनाया, सुबह डाल दूंगा, कि अब इंडिया अलायंस का हेडक्वार्टर्स शिवसेना भवन में होगा,
<laughs>
क्योंकि शरद पवार और उद्धव ठाकरे छोड़कर किसी को इंडिया अलायंस चाहिए ही नहीं, चाहिए ही नहीं।
हाँ।
और चुनाव समझना भी जरूरी होता है। अब देखो, आपको बोलो कि मुझे तो तीन राज्यों में कभी ना कभी बीजेपी जीती है, तीन बार जीती है, एक आध बार हारी है, दो बार जीती है, वो सब ये इनका अपना है।
ठीक बात है।
मुझे उसका उसकी बड़ी कोई अहमियत नहीं लगती कि राजस्थान, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश में बीजेपी जीती। उससे भी मैं अगर अहमियत देता हूं तो 14% वोट जो तेलंगाना में मिली है, उसका मतलब हाँ, उधर उधर इनके लिए एक प्लॉट मिल गया, भूखंड मिल गया जिस पर बिल्डिंग खड़ी हो सकती है।
मेरा अगला प्रश्न वही था।
40 साल पीछे जाओ तो इतना ही वोट परसेंटेज गुजरात में था, 12, 13, 14 परसेंट, शायद 50 साल 74 की बात मैं कर रहा हूं।
हुँ। हुँ।
कर्नाटक में आप 30-35 साल पहले चले जाओ तो बीजेपी का परसेंटेज 12-13 परसेंट था 30-35 साल पहले।
हुँ।
आज वो एक नंबर की या दो नंबर की पार्टी है।
हुँ।
तो तेलंगाना में इन्होंने जो बीज डाला था वो अंकुरित हुआ है और निकल के बाहर आया है।
हुँ।
पांच साल पहले सात परसेंट वोट थे, अब पार्लियामेंट के लिए बारह परसेंट थे 2019 में, आज चौदह परसेंट हो गए। इससे आगे चलकर 20-25 परसेंट होता है तो पर परसेंट सीटें निकलना शुरू होती है।
हुँ।
और इसमें सबसे, सबसे बड़ा नुकसान अगर हुआ है तो वो के चंद्रशेखर राव का हुआ है, क्योंकि आंध्रा और तेलंगाना ये रीजनल माइंडेड लोग नहीं है, वो नेशनल पार्टी को रिस्पॉन्स करते हैं।
अंतिम प्रश्न आप जी। हुँ।
देखो अभी चंद्रशेखर राव की रीजनल पार्टी को किसने हराया?
हुँ।
कांग्रेस ने हराया।
हाँ।
टीडीपी को भी किसने हराया? जो ओरिजिनल कांग्रेस डीएनए है, वाईएसआर कांग्रेस, वो तो कांग्रेस ही थे।
हाँ। वाईएसआर कांग्रेस। हाँ, हाँ।
तो इसलिए बीजेपी के लिए सबसे बड़ा अगर कुछ लाभ है तो मैं मानता हूं कि तेलंगाना है।
तेलंगाना। अ, भाऊ लास्ट प्रश्न है और बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसको अभी तक किसी ने उठाया नहीं।
मैं दिल्ली के म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के चुनाव से देखने का प्रयास कर रहा हूं कि मुस्लिम वोट बैंक कांग्रेस की तरफ वापस आ रहा है। फिर वो हिमाचल में आया पूरी तरह से, वैसे तो हिमाचल में उन कांग्रेस वर्सेस बीजेपी ही था, लेकिन कर्नाटक में क्लियर मैसेज दिया कि हम वापस शिफ्ट हो रहे हैं। और तेलंगाना आते आते ये कंफर्मेशन हो गया कि अब हम वापस मूल रूप से कांग्रेस की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं। तो इंडी अलायंस बनाने के चक्कर में कांग्रेस का तो फायदा हो सकता है, लेकिन जो अखिलेश यादव हैं या ममता बनर्जी हैं या केसीआर हो या ओवैसी हो या जो और रीजनल पार्टी है, बिहार में जदयू है, आरजेडी है, इनका तो लॉन्ग टर्म में जितना मैं समझ पाता हूं, आपसे तो कोई तुलना ही नहीं है, मेरा कोई कम, एक्सपीरियंस ही नहीं है, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि ये तो इनके लिए खतरे की घंटी है, फिर ये अलायंस क्यों कर रहे हैं?
नहीं, इसमें आप सिर्फ मुस्लिम मत समझो, जे लोग छिटक गए कांग्रेस से, ये पार्टियां कहां से बनी है?
जी। हम्म, हम्म।
समाजवादी पार्टी हो, मायावती की पार्टी हो, जदयू हो, लालू प्रसाद हो, ये सब सब पार्टियां कांग्रेस का ही डीएनए वाली है।
कांग्रेस के खिलाफ। हम्म।
ये जब कांग्रेस के साथ जाएंगे तो इनको, इन्होंने जो कांग्रेस का एक टुकड़ा तोड़ा है वो वापस कांग्रेस से जुड़ जाएगा, ये खत्म हो जाएंगे। अब यही तो बंगाल में हो गया, सीपीएम और कांग्रेस का जो वोटर था वो बीजेपी के पास चला गया, बचा कुचा बाकी ममता के साथ चला गया।
हम्म। हम्म।
सब मिलकर ममता और बीजेपी मिलकर 91.5% वगैरह कुछ वोट है
ठीक।
सर। तो ये बात लालू को समझनी चाहिए, ये बात अखिलेश को समझनी चाहिए। और इसीलिए तो मेरी जब तक जहां तक याद है तो 2017 में भी खुद मुलायम नाराज थे कांग्रेस के साथ जाने में, क्योंकि उनको मालूम था हम हमारा जो बेस एंटी कांग्रेस था वो तो बीजेपी लेकर चली गई है।
हम्म।
बीजेपी हिंदुत्व से नहीं बढ़ी है, उसमें बहुत छोटा हिस्सा हिंदुत्व का है, लेकिन जो बेसिकली एंटी कांग्रेस वोटर था, जहां जहां पिछले 30-35 साल में बीजेपी बढ़ी है, आप जाके पिछले सब चुनाव का स्टडी करो, आपको पता चलेगा कि एंटी कांग्रेस वोट जो था वो बीजेपी के पास चला गया, वही शिवसेना के पास आया था।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब शिवसेना का उद्धव के कारण नुकसान जो हो रहा है वो एंटी कांग्रेस वोट उसको छोड़कर चला गया।
हम्म।
शरद पवार कांग्रेस के में चले गए, एमएलए लेकर चले गए, लेकिन उनके पास आया हुआ जो सेवेंटी एट से लेकर 86 तक जो एंटी कांग्रेस वोटर था वो शरद पवार के साथ कांग्रेस में नहीं आया, वो शिवसेना के पास, बाला साहब ठाकरे के पास चला गया और मुंबई में सीमित थी जो शिवसेना, जो महाराष्ट्र में फैल गई।
वो चला गया। हुँ।
बीजेपी उनके साथ आ गई तो और बड़ी तादाद तादाद में पूरा का पूरा एंटी कांग्रेस और छोटा मोटा जो हिंदुत्व वाला था वो तबका इकट्ठा हो गया और 95 में इनकी सत्ता आ गई। तो बात यह है कि मुस्लिम, देखिए मोदी मोदी का सबसे बड़ा प्लस पॉइंट क्या है?
हुँ।
मोदी जब 2014 में चुनाव में उतरे थे, उसके पहले मेरा ख्याल है, मुझे कोई इंफॉर्मेशन नहीं है, लेकिन उनको कोई सलाह दे रहा है, सही सलाह दे रहा है कि देश में अगर 17-18% मुस्लिम है
हुँ।
और समझो पूरे के पूरे कांग्रेस को या किसी को वोट दे रहे जो बीजेपी के खिलाफ है, तो अगर मैं 20% या 17% हिंदू वोट बैंक बना देता हूं तो वो मुस्लिम वोट बैंक मार्जिनलाइज हो जाती।
हुँ। हुँ।
फिर जो बचा कुचा है उसमें सब भागीदार है और उसमें अगर मेरा हिस्सा बड़ा रहेगा तो मैं टॉप मोस्ट पार्टी बन जाता हूं।
हुँ।
अब बात ये थी कि ये जो है बिगर मुस्लिम वोटर, वो तो कम से कम पैंसठ सत्तर परसेंट है और उसका शेयर होल्डर अकेला मोदी है, और जो मुस्लिम वोट है सत्रह अठारह परसेंट, उसके लिए बीस पच्चीस छब्बीस शेयर होल्डर है।
हुँ। पार्टी है।
अब हर एक को कितना हिस्सा मिलेगा सोचो आप।
हाँ।
तो समझना वो होता है, कल्पना एक बात होती है, कोई थियरी बना देता है, यूनिवर्सिटी में बैठा प्रोफेसर कुछ भी थियरी बना देता है, लेकिन आप अगर प्रैक्टिकल पॉलिटिक्स में हो तो आपको ये समझना जरूरी है कि भाई ये प्रैक्टिकल है या नहीं, ये काम में आएगा कि नहीं या नुकसान करेगा।
जी। ठीक।
अब और बात समझिए आप, यानी कांग्रेस भी मुस्लिम तुष्टिकरण करने वाली पार्टी है, इसलिए हिंदू नाराज नहीं है, बिल्कुल नाराज नहीं।
जी।
आप मुस्लिमों का तुष्टिकरण, मोदी खामखा मुस्लिमों के ये मदरसों में टैब बंटवाएंगे, ये मोदी तुष्टिकरण नहीं कर रहे, क्योंकि हिंदू ओरिजिनली टॉलरेंट है, वो दूसरों पर अन्याय नहीं चाहता।
हुँ। हुँ। हाँ।
तो मोदी मुस्लिमों पर अन्याय कर रहे हैं, ये हिंदुओं को नहीं चलेगा, इसलिए मोदी जी उनको एक ढंग से हैंडल कर रहे हैं।
हुँ। हुँ।
इससे उनके कट्टर समर्थक भी गुस्सा हो जाते हैं, क्योंकि मोदी जी को सबके सब हिंदुओं का वोट चाहिए और हिंदू टॉलरेंट है, तो मुस्लिम पर अन्याय करने वाला हिंदुत्व हिंदू नहीं मानेगा।
हाँ, होते हैं। हुँ।
हाँ, लेकिन एक बात है, आप अगर सनातन के खिलाफ हो, आप अगर हिंदुओं के खिलाफ हो, तो वो पूरा का पूरा हिंदू आपके खिलाफ हो जाता।
हुँ। हुँ। ठीक बात।
तो ये बात समझना जरूरी है। मुस्लिम तुष्टिकरण से कोई प्रॉब्लम नहीं है, एंटी हिंदू होने से प्रॉब्लम है। ये सब सेक्युलर खुद को एंटी हिंदू करके पेश कर रहे हैं, इनको समझ में नहीं आ रहा है।
हुँ। अच्छा, बिल
इससे ये मोदी जी को बड़ी मदद कर रहे हैं।
और मैं हमेशा बोलता हूँ कि मोदी हो शाह हो, उनके जो पैतरे हैं वो मैं उजागर करता हूँ, अगर उस पर काम करो तो मोदी को हरा सकते हो।
बिल्कुल, बिल्कुल।
तो गधे मुझे ही मोदी भक्त बोल लेते, अभी क्या बोलूं मैं।
<laughs>
यानी मोदी जी शाह को, बीजेपी को कैसे हरा सकते हो, ये अगर मैं आपको समझा रहा हूं तो समझ लेने के बदले बजाय ये लोग मुझे ही गाली देते हैं। अब क्या बोले। देखो, आप गधे, गधे के शरीर पर कहीं घोड़ा करके लेबल लगा सकते हो, लेकिन उस गधे, गधे को रेस में घोड़े जैसा दौड़ा नहीं सकते।
इनको पता नहीं है ना कि हाँ।
इसलिए मैं बोला ये सब, ये सब जो, ये सब जो हो गया, लास्ट बोल के रुकूंगा, ये सब जो हुआ है इसमें सबसे सब यानी सबसा इस बीमारी की जड़ अगर राहुल गांधी है तो उसको हटाने की बात पिछले 48 घंटे में, 46 36 घंटे में किसी ने भी नहीं की है।
चलिए देखते हैं ये दौड़ेगा कि नहीं।
इसका मतलब यह है कि बीमारी पर बात मत करो और दवाई दे दो।
<laughs> ये
पूरा का पूरा एनालिसिस 2 दिन का 1.5 दिन का देखो कि हर एक को बीमारी पर बात, दवाई दे दो।
बीमारी की बात मत करो, दवाई दे दो। ये सही कहा आपने। भाऊ आप हमारे साथ Abhishek Tiwary Show में जुड़े, मेरे लिए इतना बहुत-बहुत सम्मान की बात है। शो में आने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। प्रणाम।
आपके दर्शकों को सलाम, क्योंकि पहली बार मैं पिछली बार आया था उसको भी बड़ा रिस्पांस मैंने देखा तो मैं ही हैरान हो गया कि <laughs> बड़ा रिस्पांस अगर मिलता है लोग तो।
जी। हाँ, हाँ। अच्छा हुआ ना कि आप भाऊ हिंदी बनाने लगे, मैंने आपको कहा था, दर्शकों को पता नहीं आज कल आप लोग वापस सर के चैनल पे हिंदी देख रहे हैं, उसका कारण ये था कि ज हाँ, इसका कारण ये था कि जयपुर में मैंने फ़ोर्स किया था कि भाऊ आप हिंदी बनाओ और हमारे साथ बहुत लोगों ने फ़ोर्स किया और अब अच्छा लग रहा है आपके हिंदी विश्लेषण क्योंकि क्या है भाऊ मराठी को समझना पड़ता था आपके शोज़ तो पहले भी देखता था, लेकिन अब जब आप हिंदी करने लगे तो हम जैसे लोगों के लिए सीख
हाँ नहीं, वो उधर, उधर जयपुर में बहुत लोग गाली देने से रुके थे। बिल्कुल नहीं, मेरी भी समझ में आया कि भाषा का प्रॉब्लम नहीं है, लोग अगर आशय समझना चाहते हैं तो भाषा ये प्रॉब्लम नहीं रहता।
हाँ।
देखो, बच्चा जन्म लेता है तो पहले 2 महीने हम बच्चे को देखते हैं तो हमें पता नहीं चलता वो हंस रहा है, रो रहा है, क्यों हंस रहा है, लेकिन उसकी माँ बोल देती है नहीं नहीं उसको ये लगा तो वो हंस रही है। यानी माँ और बच्चे में डायरेक्ट कांटेक्ट शुरू हो जाता है, कोई भाषा नहीं होती, तो वो अप, आपस में एक भाषा बना लेते हैं, जो भाषा आज की कोई भी प्रचलित भाषा नहीं है, लेकिन माँ और बच्चे में एक प्रचलित भाषा होती है क्योंकि एक दोनों का आशय समझना चाहते हैं।
हुँ। हुँ, हुँ। हुँ।
तो मैं ये समझ गया हूँ कि लोगों को मेरे विश्लेषण से मतलब है, मेरे भाषा से मतलब नहीं।
बिल्कुल, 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 बिल्कुल भाऊ। प्रणाम।
नमस्कार।